गुटने की अर्थराइटिस को बिना ओपरेशन द्वारा कैसे ठीक करें? तो मेरा नाम डॉक्टर मनु बोरा है, मैं एक और्थोपेटिक सर्जन हूँ, और्थोस्पोर्ट के अंदे हैं. तो पहली बात करते हैं कि आखिर गुटने की अर्थराइटिस क्या होती है और इसके क्या सिम्टम्स आते हैं, गुटने की अर्थराइटिस का मतलब है दोस्तों, कि जो हमारा गुटना होता है, ये जैसे आप नीर का मॉडल देख पा रहे हैं, तो उपर वाली हड़ी फीमर, बीचे वाली हड़ी टीबिया और एक और हड़ी होती है, जिसको बोलते हैं पटेला, फीमर, टीबिया और पटेला ये तीन हड़ी होती है, इन तीन हड़ी हड़ीयों के उपर एक काटलेशी कवरिंग रहती है इस तरह से, जो ये आपको मॉडल के ब्लू रंकी दिखाई द होता और इसमें दर्द नहीं होता गुटने में, क्यों कि हमारा काटलेश मोटा है, अर्थरैटिस का मतलब है कि हमारा काटलेश अगर धिरे-धिरे घिसने लगे इसको बोलते हैं अर्थरैटिस, जैसे कि आप इस मॉडल में देख पा रहे हैं, इसके अंदर moderate अर्थरैटिस हो गई है, कार्टलेश थोड़ा थोड़ा गिसने लगा है, आपको लाल लाल लेडी दिखाई देने रहे हैं, इसी में ये कंडिशन और जब सीवेर जाती है, तो हमें इस तरी की अर्थरैटिस दिखाई जीती है, इसमें कार्टलेश हट गया और नीचे हड़ी आ गई है, जब सीवेर अर्थरैटिस हो जाती है, तो चलने फिंडने में बहुत दिक्कत आती है, गुटने में बहुत दर्द होता है, पहले हमाitsा गिसने गूस। ने गूसका बोगताय को जब गिसने लगती है तो एक बार गिसने लगती ह्तों, तो आपने देखा होगा है बहूट स जनरली ये ओल्ड एज में डवलप होना चालू होती है, कुछ-कुछ बिमारियों में ये या ट्रॉमा के कारण ये यंगर एज में भी डवलप हो सकता है, ये जब डवलप होती है तो चलने फिरने में दर्द होता है, पैटेरे हो सकते हैं, बड़ी कटना यहां आती है, गुटने का X-ray कराते हैं, वो भी standing X-ray मुलब खड़े-खड़े, तो हमें arthritis का मालूम पड़ता है, कि 3 severe arthritis, जब हम X-ray करते हैं, तो हमें उपर लेड़ी दिखाई देती है, फीमर, नीच वे लेड़ी दिखाई देती है, तो इसमें हमेरे हड्डियों के बीच में गैब ठीक करते हैं, दोस्तों, बिना operation के द्वारा arthritis वही ठीक होती है, जब आपकी low grade या moderate grade की arthritis हो, एक बार high grade डवलप होगी, तो इसको बिना operation से ठीक करना बहुत मुश्किल होता है, सबसे important point, regular exercise करना, अगर आप regular exercise करने हैं, गुटने की, आपके जो थाई की mass species हैं, वह काफी होता है, तो आपको arthritis के होने की chances कम होते हैं, और दीर-दीर जो arthritis होई है, वह भी उसका pain भी कम होने लगता है, important है कि आपको सारे muscle group involve करने है, exercise के अंदर VMO exercise करनी है, quadriceps exercise करनी है, hamstring exercise करनी है, calf muscle strengthening करनी है, आपको hip और back की भी strengthening करनी है, क्योंकि वह सब आपस में जुड़ेगे तो आप जब सारी exercises करेंगे, तो आपका pain कम हो जाएगा और दीर-दीर arthritis जो जिस हिसाफ से बढ़री हो साथ बढ़ेगी नहीं, दूसरा यही exercise करते समय आप एक knee sleeve यूज कर सकते हैं, वो आपको जादा comfortable feel कराएगी, आपको exercise करते समय पेन कम होगा अगर आप knee sleeve यूज करते ह कर सकते हैं, वो पेहन के आप walking कर सकते हैं, रेगुलिर exercise, knee sleeve, दूसरा जितना जादा वजन पढ़े आप उत्ता जादा घिसेगा वो दोस्तों, बहुत जरूरी है कि हमें weight कम रखना है, weight maintain रखना है, एक simple सा formula है, जितनी आपकी height है centimeter में, उससे minus 100 करेंगे तो वो आपका ideal weight हो होना चाहिए, exercises, sleeve, weight reduction, healthy life style, के बाद भी कुछ लोगों में दर्द रह जाता है, तो आखिर उसको हम कैसे ठीक करें, तो तीन तरीके injections, दोस्तों, हम लगा सकते हैं, आपके घुटने में, दर्द कम करने, पहला injection आता है, इस्टरोइड का injection, लगबग लोग 6 महीने में, कुछ साल भर में लगाते हैं, उससे आपका pain कम हो जाता है, दूसरा injection होते है, जल के, इसमें हलोन कैसी दोता है, तो जल के जब injection डालते हैं, तो आपके घुटने में lubrication आता है, और आपके दर्द कम होता है, और आप अराम से exercise कर पाते हैं, चल फ्रे सकते हैं, साल भर में PRP वाइल है, यह आर्थरक्स किया है, इसका नाम है ACP, Autologous Conditioned Plasma, तो अलग-अलग तरी की PRP वाइल साती है, PRP का मतलब होता है, प्लेटलेट रिच प्लाजमा, यह आपके ब्लड से बनती है, तो जनरल ही हम 20 ml ब्लड निकालते हैं पेशन का, उसको हम PRP वाइल में डालते ह उससे क्या होता है, PRP वाइल के नीचे ब्लड इखा और उपर आता है PRP या ACP, इसके अंदर platelets होता है, growth factors होता है, regenerative properties होती है, यह PRP जब हम आपके घुटने में इंजेट करते हैं, तो आपका जो damage cartilage है दोस्तों, उसको यह रिजनरेट करता है PRP, यंगर पेशन में जनरल पे और जो older patient होते हैं, उनको हम चालू three injection से कर सकते हैं, एक एक week की interval पे और उसके बाद साल भर में एक injection maintenance dose के तरह है, तो यह आप अगर हम लगाता है लगा रहे हैं गुटने में, तो गुटने का दर्द कम रहता है, आप a cartilage region rate होता है और आपकी arthritis उस तरह से नहीं बढ़त है single dose से, कई बार तो जो भी patient आता है हमार पास तो हम उसमें लगबग दो while use करते हैं PRP का एक नहीं के लिए, दूसरा frequency of PRP क्या होनी चाहिए, frequency of PRP आपको single session लेना है, double session लेना है, triple session लेना, यह depend करता है कि आपको कितनी sever arthritis है, तो 77 days के interval पे, 15 days के interval पे हम sessions कर सकते हैं, एक ब important बात के PRP लेने से ही सब चीजें सही नहीं होती, PRP लेने के बाद जो नए cartilage cells develop होया, उनको बचाना बहुत जरूरी है, तो एक proper अच्छी knee sleeve पहननी पढ़ती है, और regular exercise करनी पढ़ती है, ताकि आपके जो नए cartilage cells है, वो healthy रहे हैं, बचे बहे हैं, तो अगर आप यह गुटना घिस जुगा होता है, दोस्तों, इसके अंदर PRP काम नहीं करती, इसके अंदर PRP या जल के injection हम लगा सकते हैं, सिर्फ उनी patient के को जो जिनको अपना operation delay करना है, या जो operation के लिए unfit हैं, तो उससे कुछ pain कम जाता पर पूरा pain खतम नहीं होता है, तो अगर आपका बह PRP injections अच्छे रहते हैं, ACP injections अच्छे रहते हैं, जो आपका pain कम करते हैं, और आपकी activity level को बढ़ाते हैं, आप comfortable लीट करते हो अपनी जिन्दी को, एक बार ये पूरा घिस गया, तो घबराने की बात नहीं है, बहुत ही अच्छे options available हैं सर्जरी में, टोटल नी रिप्लेस्म इसके लिए हमारे पास अलग वीडियोज हैं, आज हम बात करेंगे सिर्फ रिजनरेशन पे के आपके घुटने को arthritis से कैसे बचाया जासे हैं, मैंने इस वीडियो के नीचे link दे रखा है, अगर आपके घर में किसी को भी नी pain है, और परेशान है, बुजग है, माता पीता है आपके, तो आप हमें अपना एक्सरे भीजिए वाट्सअप पे, और मैं एक्सरे की डिटेल में स्टेटी के बताऊंगा सबसे अच्छा तरीका क्या रहेगा आपकी arthritis को ठीक करने के लिए, बिना सरजी से क्या के लिए बीजिए वाटेश।